हाँ जी, good evening all of you. और सबने तैयारी शुरू कर दी? Have you all prepared, started preparation for civil services, state civil services, HCS? किस किस ने स्टार्ट कर दी है कि yes you are ready and started preparation with full swing? देखिए, बार बार मैं हर वेबिनार में एक बात बोल रहा हूँ कि यू रफली have 4 months now, कि 4 महीने आपके पास हैं प्री से पहले। Last 15 days you apply, you have to invest on revision. तो आपके पास 3.5 महीने हैं तैयारी के, रफली अराउंड 100+ डेज। तो अब आपको बिल्कुल वेट नहीं करनी है कि लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन आएगी नहीं आएगी, आपको अपना प्लान बनाना है एंड आपकी प्लानिंग के अकॉर्डिंग तैयारी शुरू करनी है। So that is most important. आ जाइए आ जाइए फटाफट। Okay, that's good. Good afternoon, good afternoon, good evening, very good, very good. आ जाइए। So we are going to discuss a very important matter जिसके कंटेक्स्ट में I have got lot of messages from student की ऑप्शनल कौन सा रखें, ऑप्शनल कौन सा रखें। Definitely it's a very big task because मैं आपको कुछ क्राइटेरिया देने वाला हूँ और कुछ सजेशंस एक कंक्रीट दे सकता हूँ कि क्या ऑप्शनल रखना, किस तरह का ऑप्शनल रखना आपके लिए बेटर रहेगा। अब इससे पहले I start the thing, any question regarding optional कोई पूछना चाहता है? जब तक बच्चे अपने दोस्त सारे आ जाएं एक बार, let us start with some question. किसी ने क्वेश्चन पूछना है रिगार्डिंग ऑप्शनल, वो बेखौफ होकर पूछ सकता है। देखिए, ऑप्शनल 200 नंबर का है, 200 नंबर का ही जीएस है, टोटल 600 नंबर है HCS में। टोटल 600 मार्क्स में से 200 नंबर का रफली अराउंड 33%। तो optional is very important and in this year, last year HCS also optional has played a very important role, very very important role, क्योंकि 600 नंबर का आपका मेंस है और सिर्फ 75 नंबर का इंटरव्यू है, 675 नंबर का टोटल है। आप ये लगा के चलें कि अगर आप जीएस और ऑप्शनल में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो definitely you can trip the whole thing in your favour. तो एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग ऑप्शनल किसी को पूछना चाहता है? Any question regarding any optional?
Hello.
Hello,
हाँ जी सर, हिस्ट्री और ज्योग्राफी दोनों एक जैसी है, तो दोनों में कौन सा बेस्ट रहेगा मेरे?
Pawan ji ने ये पूछा कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी दोनों एक जैसी हैं, दोनों में से कौन सा बेटर रहेगा? आपकी एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है?
एमए है मेरा।
एमए किस सब्जेक्ट्स क्या थे एमए में?
हिस्ट्री, इतिहास।
हिस्ट्री। और ग्रेजुएशन में?
ग्रेजुएशन में पॉलिटी और हिस्ट्री।
तो आपको फिर कंफ्यूजन किस बात की हो रही है? एमए आपने हिस्ट्री करी है तो हिस्ट्री रखोगे तो बेटर रहेगा।
नहीं, ये है कि अप्रोच ज्योग्राफी पे भी अच्छी है और हिस्ट्री पे भी अच्छी है।
नहीं, आपने ज्योग्राफी ऑप्शनल पहले से तैयार कर रखा है क्या?
दोनों एक साथ जीएस की स्टडी में दोनों एक साथ किए थे, जीएस की स्टडी में और इतिहास उस साइड।
नहीं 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 श्रवण जी, ये बहुत गलत बात है। आप जीएस की ज्योग्राफी को ऑप्शनल की ज्योग्राफी से कंफ्यूज नहीं कर सकते। जीएस में जो ज्योग्राफी पढ़ते हो वो 10% भी नहीं है ऑप्शनल की, तो ऑप्शनल में तो बहुत डिटेल में पढ़ना पड़ता है आपको। और आपने एमए हिस्ट्री करी है, ग्रेजुएशन में हिस्ट्री है आपकी, तो हिस्ट्री ऑप्शनल रखना चाहिए आपको। तो उसमें आपकी एक नेचुरल कमांड होगी हिस्ट्री के अंदर, नेचुरल कमांड जिसे कहते हैं, by virtue of your graduation and post graduation. तो नंबर उतने ही आने हैं, ये मत सोचना कि आपकी ज्योग्राफी रख के बहुत ज़्यादा नंबर आ जाने हैं, हिस्ट्री रख के इतने आने होते, ऐसा कुछ नहीं है। पेपर में अच्छा लिखोगे उसके नंबर आने हैं।
ये है कि जो ज्योग्राफी होती है वो सब थोड़ा सा साइंटिफिक होवे है, जो ये हिस्ट्री थोड़ा सा ट्रेडिशनल में होती है, तो इसीलिए पूछे थे एक साइंटिफिक में ज्यादा नंबर आते हो सके।
नहीं कोई, जैसे इस बार भी हमने रिजल्ट देखा है तो इतने को फ़र्क नहीं पड़ता। वही बात है कि ज्योग्राफी तैयार करोगे वो पूरी तरह तैयार होना भी अपने आप में इस वक्त में मुश्किल है, क्योंकि इतना कुछ पढ़ना पड़ता है। आईएएस का सारा सिलेबस है, सारा आईएएस का सिलेबस आपको एचएस में तैयार करना पड़ेगा। और हिस्ट्री कहाँ एमए करी हुई है आपने, वो आपका 50, 60, 70% तैयारी है ऑलरेडी।
हाँ, वो तैयार ही है।
हाँ, बस फिर आपको हिस्ट्री कभी भी गलती मत करना, ये चक्कर में आके अटेम्प्ट खराब कर लोगे आप। Any other question on optional?
Good evening, sir.
Good evening.
Sir, I am an MBA and I have done my BBA as well. So I just want to know the optional of accounts and economics.
BBA.
To what extent is it difficult? Because I was told that these papers are slightly more difficult. So I just want to know if I choose them as an optional, what are the chances of scoring in those?
Okay, see idea is कि देखिए इसमें she has done BBA and MBA, right? देखिए, one thing you all must remember while keeping optional for you this HCS कि जो सिलेबस है इन ऑप्शनल्स का, जो भी सिलेबस आपका मेंशन्ड है, this syllabus is same as UPSC. ये गलती मत करिए। नाउ पहले जो सिलेबस था ऑप्शनल का HCS में डिफरेंट था और UPSC में डिफरेंट था। So HCS syllabus was very smaller than UPSC syllabus. Now they have kept the same syllabus of UPSC as in the HCS. तो कुछ भी आप डिसीजन लें, चाहे इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पहले एक फैक्टर आपने जरूर ध्यान रखना है कि syllabus is now same. Syllabus same है लेकिन टाइम आपके पास उतना नहीं है जितना यूपीएससी में आपको मिल जाता है, है ना। सो हम आगे बात करेंगे, लेकिन इनका आपका आंसर करके मैं फिर आगे मूव करूंगा। देखिए, आपने एमबीए करी है, बीबीए एमबीए, तो इकोनॉमिक्स भूल जाओ, कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी बिल्कुल भूल जाओ, जो क्योंकि ये दोनों का सिलेबस जो है इकोनॉमिक्स का है, तो एमए इकोनॉमिक्स के लिए ज़्यादा सूट करता है, ये थ्योरेटिकल आता है बहुत, जो कोर्स इकोनॉमिक थ्योरी है वो करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। सेकेंडली अगर कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी में जाते हो वहाँ अकाउंटेंसी में फंस जाओगे जाके। तो इन दोनों का जो सोल्यूशन है, मीडियन है एक, बीबीए एमबीए आपने करी हुई है, तो दो ऑप्शन आपके पास क्लियर होते हैं, या तो मैनेजमेंट, पर मैनेजमेंट आपके लिस्ट में है क्या? मैनेजमेंट लिस्ट में है तो मैनेजमेंट रख सकते हो नंबर 1, या फिर आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन रख सकते हो if you want to go for a smaller optional, क्योंकि मैं पब्लिक एड में काफ़ी ऐसी चैप्टर्स होंगे जो आपने मैनेजमेंट में बीबीए एमबीए में पढ़ रखे हैं, तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन आप रख सकते हो या फिर मैनेजमेंट रख सकते हो। So that will suit your profile and you will be able to complete within a specified time.
Right, sir. Thank you so much.
ठीक है, हाँ, but don't ever think of commerce and accountancy और इकोनॉमिक्स, फंस जाओगे, फंस जाओगे
हेलो।
भाई। लोग तो सजेस्ट कर देते हैं, तैयार तो आपने करना है, इजंट it? तो अगर <laughs> है ना, लोग तो सब सजेशन देके साइड पे हो जाएंगे, तैयार तो आपको करना है, तो बहुत केयरफुली डिसीजन लेना है ये। तो चलिए अब मैं बाकी क्वेश्चन मैं एंड में लूंगा, पहले मैं let me start with the webinar basic, right. अब देखिए ये नोटिफिकेशन की कॉपी मैंने रखी है यहाँ पे, तो इसमें देखिए जो आपके subject, there are 29 subjects, 29 subjects HCS ने दिए हुए हैं। तो ये जो सारे सब्जेक्ट्स हैं, देखिए दो तरह के सब्जेक्ट हैं ये, there are two types of subjects. इन सब 29 की लिस्ट अगर हम देखें तो दो तरह के सब्जेक्ट निकल के आते हैं। एक तो सब्जेक्ट है कि टेक्निकल सब्जेक्ट जिसे हम कहते हैं टेक्निकल। अब टेक्निकल सब्जेक्ट्स वो हैं जो एक बहुत ही स्पेशलाइज्ड हैं और उसको कैंडिडेट वही रख सकता है जिसने उस सब्जेक्ट से एजुकेशन करी है। वो स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट है लेकिन उसको दूसरे बच्चे नहीं रख पाएंगे because उन्होंने उसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन नहीं करी। मैं एग्जांपल ले रहा हूं, जैसे आपने लॉ है, अब लॉ तो वही रखेगा ना जिसने एलएलबी करी है। अब मैं अगर लॉ रख के बैठ जाऊं, एलएलबी करी नहीं है, हरियाणा HPSC मना नहीं करता है, HPSC कहता है ठीक है आप रखो, लेकिन तैयार तो करना ना। तो लॉ हो गया, सारे इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट हो गए, कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी हो गया, फिर मेडिकल साइंस हो गया, फिर ये बॉटनी, जोलॉजी, बायोलॉजी, केमिस्ट्री है ना, ये बॉटनी, केमिस्ट्री, जोलॉजी, ये सब्जेक्ट वही बच्चा रख सकता है जिसने उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कोई ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन करी है। So on one hand we have technical subjects जो वही बच्चा रख सकता है जिसने वो एजुकेशनल बैकग्राउंड करी है। और सेकंड टाइप के सब्जेक्ट्स हम कहते हैं जनरल सब्जेक्ट्स, जो लोग जनरली रखते हैं इररिस्पेक्टिव ऑफ एजुकेशनल बैकग्राउंड। मतलब सपोज आप अपनी एजुकेशनल बैकग्राउंड का सब्जेक्ट नहीं रखना चाहते, then you go for general subjects. जैसे मैंने अभी एक स्टूडेंट को बताया कि उसने बीबीए एमबीए करी हुई है अगर, तो उसका जो कोर सब्जेक्ट बनता है वो बनता है मैनेजमेंट, लेकिन अगर मैनेजमेंट नहीं रखनी है तो मैंने सेकंड ऑप्शन बताया कि आप पब्लिक एड रख सकते हो, आपको बेटर रहेगा। लेकिन वो बच्चा अगर पब्लिक एड छोड़ के हिस्ट्री रख ले, ज्योग्राफी रख ले, सोशियोलॉजी रख ले, तो डेफिनेटली देखो एक उसको डिसएडवांटेज तो है ना कि जो एजुकेशनल बैकग्राउंड में थोड़ा बहुत पढ़ा है वो बिल्कुल काम नहीं आएगा। तो बेटर उसके लिए अगर जनरल सब्जेक्ट्स में रखना है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है ना। इसी तरह से सेकंड एक और बच्चा था जिसका मैंने क्वेश्चन को आंसर किया, तो he was asking about difference between history and geography. तो अब उस बच्चे ने एमए हिस्ट्री करी हुई है, तो मैंने उसको क्या कहा, तू अपना एमए हिस्ट्री अगर करी है वो एक आपकी एजुकेशनल बैकग्राउंड का भी है और जनरल भी है, तो आप हिस्ट्री रखो एज कंपेयर टू ज्योग्राफी जो आपने नहीं करी है, राइट। ऑप्शनल सारे अच्छे हैं, देखिए ऑप्शनल सारे अच्छे होते हैं, ऐसा नहीं होता कि कोई ऑप्शनल खराब है कोई अच्छा है, ऐसा कुछ नहीं होता। It's all about your preparation. आप अच्छा तैयार कर लोगे तो अभी अभी जो सिलेक्शन लिस्ट आई है इसमें हमारे दो स्टूडेंट हैं जिन्होंने मैनेजमेंट से किया है, मैनेजमेंट से क्लियर किया है पूरा, फाइनली लिस्ट में आ गए हैं बच्चे मैनेजमेंट रख के। मैथमेटिक्स का भी एक बच्चा है जो मैं जानता हूँ, सबके तो नहीं ऑप्शनल याद रहते, पर जिनको मैं जानता हूँ मैथमेटिक्स वाले ने भी क्लियर किया है ना। एक सिविल इंजीनियरिंग वाला भी है, तो मतलब ऐसे लॉ वाले तो 3-4 हैं, मतलब ऐसे तो हर सब्जेक्ट से बनते हैं, सोशियोलॉजी वाले बहुत हैं, हिस्ट्री वाले हैं, पब्लिक एड वाले। तो अल्टीमेटली आपको अपने ऑप्शनल में अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए, एंड अगर आपका अपने ऊपर विश्वास है तभी आपको वो ऑप्शनल रिटर्न देगा। मैं आऊँगा आगे आपके अनिष्का, ठीक है। तो जनरल सब्जेक्ट्स आते हैं, जनरल सब्जेक्ट्स में कौन कौन से आते हैं, जैसे हिस्ट्री हो गया, सोशियोलॉजी हो गया, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, पॉल साइंस, लिख लो सारे चाहे अपने पास, साइकोलॉजी, ज्योग्राफी है ना, और philosophy, history, sociology, public administration, political science, psychology, geography, philosophy. अब ये सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो कोई भी बच्चा रख सकता है इरिस्पेक्टिव ऑफ बैकग्राउंड, कि अगर आप अपनी एजुकेशनल बैकग्राउंड को प्रेफर नहीं कर रहे या अगर आप अपनी एजुकेशनल बैकग्राउंड को में कॉन्फिडेंट नहीं हो, then it is better to go for the general optionals which are in this way, ठीक है। तो एक आपकी बात ये बन गई कि दो तरह के ऑप्शनल होते हैं, तो आपको अपना अपना एजुकेशनल बैकग्राउंड एनालाइज करना है। तो फर्स्ट स्टेप पे तो आपने ये देखना है कि क्या मैं इसका ऑप्शनल रख सकता हूं। आप अपनी कॉपी पे लिखते जाइए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप मेथड बताऊंगा कि जैसे फर्स्ट स्टेप पे आपने ये देखना है कि क्या आप अपने टेक्निकल बैकग्राउंड से सब्जेक्ट रख सकते हैं। देखिए आपके पास टाइम कितना है, इसका आंसर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि we are sitting in February 2023, pre is going to be held in June 2023 suppose, and your mains is going to be held in September 2023। तो आपके पास 4 महीने अभी हैं प्री तक, उसके बाद 2.5 महीने हैं प्री के बाद, टोटल इतना ही टाइम है आपके पास। तो जो भी डिसीजन आपका होगा उसमें सबसे बड़ा फैक्टर जो रोल प्ले करेगा in HCS is the time factor.
ठीक है ना। अब सपोज एक बच्चे ने पूछा कि मैथमेटिक्स ऑप्शनल कैसा है। देखिए ऑप्शनल तो बहुत अच्छा है, डिपेंड करेगा कि आपकी एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है। अगर आपने एमएससी मैथमेटिक्स किया है और ठीक तरह किया है तब आप रख सकते हो I think. तब यहाँ पे आपके पास प्री से पहले आपके पास 2 महीने हैं, 2-2 3-3 घंटे शाम को लगा सकते हो मैथमेटिक्स पे। उसके बाद प्री के बाद बाकी 1 महीना और लगा लेंगे, तो 3 महीने में आपका सब्जेक्ट उतना तैयार हो जाना चाहिए अगर आपने एमएससी किया है। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि बीएससी मैथमेटिक्स किया है मैंने, बीएससी फिजिक्स किया, बीएससी केमिस्ट्री किया, बीएससी बॉटनी किया, बीएससी जूलॉजी किया, बीएससी केमिस्ट्री किया, उसके बेसिस पे मैं HCS में ऑप्शनल रख लूँ ये टेक्निकल, और वो भी सिलेबस तैयार करना है आईएएस के लेवल का, आईएएस का टोटल सिलेबस तैयार करना है, then it you are falling into a trap. ये टेक्निकल सब्जेक्ट्स सिंपली ग्रेजुएशन करके जो 6 सब्जेक्ट्स मैंने मेंशन करे हैं वो पॉसिबल नहीं हो पाते इतने कम टाइम में। हाँ, आपके पास 6 महीने पूरे हैं, फ्री फंड फ्री 6 महीने हैं, आप कोई भी तैयार कर लो, फिर मैथमेटिक्स तैयार कर लो, फिजिक्स तैयार कर लो, बॉटनी जूलॉजी कुछ भी तैयार कर लो, ठीक है ना। तो अल्टीमेटली अगर आपका आपने सिंपली बीएससी करी है तो आप कभी भी मत सोचें HCS में कि आप फिजिक्स केमिस्ट्री बॉटनी जूलॉजी रखेंगे या, ठीक है। तो अगर आपने ये सब्जेक्ट रखने हैं तो कम से कम पोस्ट ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए इसके अंदर। ये मेरी एडवाइस आप अभी मान लो या फेल होके मान लेना, अनलेस एंड अनटिल आज की डेट में बच्चा तैयारी नहीं करके बैठा हुआ। सपोज आप 1 साल से तैयारी कर रहे हो, ठीक है, ठीक है ना, आपने बीएससी मेडिकल करी है, बीएससी नॉन मेडिकल करी है, आप नहीं रख सकते मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री, इतने कम टाइम में इस लेवल का ऑप्शन तैयार नहीं हो सकता अनलेस एंड अनटिल आपने पोस्ट ग्रेजुएशन करी है, अनलेस एंड अनटिल आपने पोस्ट ग्रेजुएशन करी है, ठीक है ना। पोस्ट ग्रेजुएशन आपकी अगर होनी चाहिए इनमें, तो पहला तो आपने देखना है कि क्या आप ये सब्जेक्ट रख सकते हो, राइट। और सब्जेक्ट रखने के पीछे सबसे इंपॉर्टेंट बात है टाइम एलिमेंट, कि आपके पास 2 महीने अभी मिलना है और 1 महीना बाद में मिलना है, तो 3 महीने में 3-4 घंटे पढ़ के क्या आप अपने ऑप्शनल रीजनेबली तैयार कर लोगे कि वहां पेपर करने लायक हो जाओगे? अगर ऐसा है तो it's okay, ठीक है ना। अगर नहीं तो फिर आपको समझना पड़ेगा, अगर नहीं तो सिंपली आपको टेक्निकल सब्जेक्ट से इधर को जंप करना पड़ेगा कि आप एक जनरल ऑप्शन रख लो, क्योंकि जनरल ऑप्शन जो है आपके उनका preparation time from HCS point of view 3 महीने में आराम से कवर हो जाता है। जितना लेवल का HCS के हिसाब से करना पड़ता है उतना हो जाता है, ठीक है ना, राइट। तो अब वो आगे आऊंगा मैं अभी, हिस्ट्री और सोशियोलॉजी या history public ad pol science वो सब बातें, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप is this कि आपका अगर टेक्निकल रख सकते हो तो बहुत अच्छा, ठीक है ना। कोई बच्चा ऐसा है अभी आपके ग्रुप में से जिसने टेक्निकल सब्जेक्ट सोचा हुआ है कोई, या जिसने टेक्निकल सब्जेक्ट रखना चाहता है, तो मुझे बताइए अभी फटाफट।
आपकी जो बैकग्राउंड है एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग है, आप एग्रीकल्चर चूज कर सकते हो, वेरी राइट। आप एक बार सिलेबस देखो जाके एग्रीकल्चर का और देखो कितने टाइम में, 2-3 महीने में आप कर लोगे। आप अगर एमकॉम किया है, आपको कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी रखना चाहिए। अगर आप समझते हैं कि आप ये कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी का जो सिलेबस है वो 2 से 3 महीने में एक रीजनेबली कवर कर सकते हैं, क्योंकि HCS में देखिए बहुत हाई लेवल की कवरेज नहीं चाहिए जो IAS के लेवल पे चाहिए होती है, है ना। एक रीजनेबल लेवल के क्वेश्चन आते हैं, जो आपका सिलेबस होता है उसके बेसिस पे क्वेश्चन आते हैं। अगर आपने सिलेबस एक चैप्टर तैयार कर लिया एक कॉमन बुक्स में से, तो आपका वहाँ क्वेश्चन हैंडल हो जाता है। ऐसा नहीं है यूपीएससी की तरह की क्वेश्चन ऐसा आएगा जो आपने पढ़ा ही नहीं होगा, आपको बना के लिखना है, समझ के बेसिस पे लिखना है, ठीक है ना। मुझसे आपने कॉन्टैक्ट करना है तो मेरा नंबर 9501114021 है। इसके ऊपर आप कॉल नहीं करेंगे, मैसेज करेंगे, मैसेज करेंगे या वॉइस मैसेज करेंगे। अगर कॉल करेंगे तो कहीं और जाएगी कॉल वो, अगर जरूरत पड़ेगी तो फिर मैं अपने आप कॉल कर लूंगा। चलिए, और कोई है जो एजुकेशनल बैकग्राउंड से अपना ऑप्शन रखना चाहता है? कॉमर्स की बात हो गई, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जोलॉजी की बात हो गई, ठीक है ना। बात क्राइटेरिया ये रखना है कि अगर आपको ये टेक्निकल सब्जेक्ट रखना है तो आपकी जो प्रिपरेशन टाइम है वो 3 महीने तक होना चाहिए कि हाँ 3 महीने में रिजनेबली मैं ऑप्शनल तैयार कर लूँगा, इतनी मेरी एजुकेशनल बैकग्राउंड से मेरी समझ डेवलप हुई हुई है। अब आप पवन जी ऐसा सोचो, जो आपने मेरे को हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी का पूछा था, अब आप 2-3 घंटे 3 घंटे अगर लगाओगे डेली तो ज्योग्राफी ऑप्शनल पूरा कैसे तैयार हो जाएगा ये इसकी सिलेबस का पूरा, it will be big. तो ज्योग्राफी ऑप्शनल तो अगर आपने, मैं आज की डेट में ज्योग्राफी ऑप्शनल को मैं I don't keep for HCS purposes, I don't keep it in general, मैं इसको टेक्निकल में रखता हूँ कि अगर आपने MA geography करी है तभी इतने कम टाइम में संभव है, अदरवाइज ज्योग्राफी होने नहीं वाली। ये कोई एडवाइस आपको देगा नहीं, पर ये सच चाहिए। आप सिलेबस उठा के देखो ना, आप सिलेबस उठा के देखोगे आपको खुद रियलाइज हो जाएगा अगर ये इतना सब्जेक्ट सिलेबस कौन करेगा इतने टाइम में। MA English literature आपने करी है, आप इंग्लिश लिटरेचर रख सकते हो, ठीक है ना, आप इंग्लिश लिटरेचर रख सकते हो, एलिजिबल हो। रखना ना रखना अलग बात है, लेकिन MA English करी हुई है तो इंग्लिश लिटरेचर रखा जा सकता है। आपने MA Hindi literature करी है, हिंदी लिटरेचर रखा जा सकता है। लेकिन आपने सिंपली ग्रेजुएशन में लिटरेचर पढ़ा है, भूल जाओ। सिंपली ग्रेजुएशन में हिंदी लिटरेचर पढ़ा, भूल जाओ, इतने कम टाइम में तैयार नहीं होता, फिर सवाल पैदा नहीं होता। लिटरेचर के 3 सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पे, पंजाबी लिटरेचर, हिंदी और इंग्लिश, 3 सब्जेक्ट्स मेंशन्ड है HCS में। स्कोरिंग सारे ऑप्शनल होते हैं Sheetal, all options are scoring, कोई ऐसा नहीं है स्कोरिंग नहीं होता। आपकी तैयारी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कितना अच्छा तैयार किया। आप तैयारी नहीं अच्छे से कर पाए, अच्छे से आंसर लिखे ही नहीं, तो फिर नंबर कैसे आने हैं, <coughs> नंबर कैसे आने हैं। अब एक तो बात ये सबको समझ आ गई, एक बात एक राइट ना। अब सेकेंडली बात आप समझिए कि सपोज आपने चूज करना है कि भाई ठीक है मैंने ये रखना है या नहीं रखना, और या मैं इसमें से कौन सा रखूं, इसमें कंफ्यूजन है आपको, है ना। तो अब हम सेकंड स्टेप पे आते हैं। सेकंड स्टेप पे पहले तो मैंने कह दिया आपको कि टेक्निकल में रखने का क्राइटेरिया क्या है, एटलीस्ट पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए, you should be confident in that subject, और 3 महीने में कवर करने लायक होना चाहिए, ठीक है, तभी आपने इसको रखना है, अदरवाइज इसको रखना है।
ठीक है ना। अब सेकंड स्टेप पे आइए ना। सेकंड स्टेप पे हमारी बात आती है, सेकंड स्टेप पे कि कई बार ऐसा होता है कि ठीक है ऑप्शनल है मेरा, मैंने एमएससी करी हुई है मैथमेटिक्स, एमएससी बॉटनी करी है, एमएससी जूलॉजी करी है, एमकॉम करी है, लेकिन मेरा इंटरेस्ट नहीं होता। Second is the criteria of interest. भाई मैं कहता हूं कि ठीक है आपने एमकॉम करी है, लेकिन आपको 3 महीने में आप तैयार भी कर सकते हो, लेकिन आपका इंटरेस्ट ही नहीं है, आपका इंटरेस्ट ही नहीं है, है ना, आपका इंटरेस्ट ही नहीं है। इसका क्वेश्चन का भी आंसर करूंगा रोहित मैं आपको, I will answer this question also, जो आपने क्वेश्चन पोस्ट किया मैं आंसर करूंगा इसका भी। आने चलने दो कहानी को। सेकंड क्राइटेरिया is interest, कि आप क्या जो सब्जेक्ट रखना चाहते हैं, चाहे वो टेक्निकल है चाहे वो जनरल है, उसमें आपका इंटरेस्ट पढ़ने में है। आपको थोड़ा देखना पड़ता है कि हाँ यार मैं इसको पढ़ पा रहा हूँ। अगर आपका उसमें इंटरेस्ट है, अगर आपका उसमें इंटरेस्ट है तभी आप उस ऑप्शन को रख पाते हो। इतने कम टाइम में ऑप्शन तभी कवर हो सकता है, या तो कोई हाथ पकड़ के करवा दे, अगर खुद करना है तो अल्टीमेटली आपको अपना इंटरेस्ट देखना है। अगर आपका टेक्निकल साउंड है लेकिन बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है तब नहीं रखना है। तब आपको जो जनरल ऑप्शंस हैं उसमें देखना है कि कौन से हैं ये चार, इनमें से मेरा इंटरेस्ट ब्रॉडली किस में बनता है। इंटरेस्ट देखने के लिए जस्ट सिलेबस भी एक बार आप देख लेंगे ना तो एक अंदर से आवाज़ आ जाएगी, ठीक है I will like this. और कोई बहुत बड़ा क्राइटेरिया नहीं होता है इंटरेस्ट चेक करने का, अंदर से आवाज़ आ जाती है कि नहीं यार मेरे को तो ये बोरिंग लगता है यार, नहीं तो यार मुझे ठीक लग रहा है, ये मैं कर लूँगा, ठीक है ना। तो अल्टीमेटली सेकंड क्राइटेरिया आपने जो देखना है दोनों में सिलेक्ट करने का है वो है इंटरेस्ट। तो interest is very important, interest is very important, ठीक है। अब सेकंड क्राइटेरिया ये हो गया। इसमें इंटरेस्ट फैक्टर पे किसी ने क्वेश्चन पूछना है कोई? Any question anybody ask wishes to ask on interest, any question पूछिए। आपको ऐसा लगता है कि ये सब्जेक्ट में रखना मेरी एजुकेशनल बैकग्राउंड में अच्छा है लेकिन मेरा इंटरेस्ट नहीं है, तो मैं हो सकता है आपको आपके ये धारणा बदल दूं, हो सकता है आप वही रख लो जिसमें आपको अभी लग रहा है कि इंटरेस्ट नहीं है।
Hello sir.
हाँ जी बोलिए रजत।
सर मुझे ये पूछना है। हेलो।
हाँ पूछिए पूछिए।
सर जैसे मान लो अभी मतलब I have confusion कि मैं हिस्ट्री रखूं या सोशियोलॉजी रखूं। तो अभी मैं सर सोशियोलॉजी से मैं कुछ अपनी तरफ से तैयारी कर रहा था, कुछ पढ़ रहा था।
एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है आपकी? पहले पहले जो भी क्वेश्चन बोलेगा अपनी एजुकेशनल बैकग्राउंड जरूर बताएगा।
सर मेरी जो एजुकेशन बैकग्राउंड है, वो नॉन मेडिकल है सर।
नॉन मेडिकल है, बीएससी करी एमएससी करी?
सर बीएससी किया सर।
अच्छा देखो बीएससी करी है तो first of all non medical करी है, फिजिक्स मैथ और केमिस्ट्री तो उड़ गया, ठीक है, उड़ गया, ठीक है। अब आ जाओ जनरल सब्जेक्ट्स पे। जनरल सब्जेक्ट्स में आप कह रहे हो कि हिस्ट्री और सोशियोलॉजी में मुझे कंफ्यूजन है।
हाँ जी।
अच्छा अब आप ये बताइए, आपने आज से पहले तैयारी करी है कभी?
सर मतलब सेल्फ स्टडी करता था मैं खुद अपने लेवल पे।
नहीं, ऑप्शनल पढ़ा है आपने हिस्ट्री और सोशियोलॉजी?
सर सोशियोलॉजी मैं पढ़ रहा हूँ।
कितना पढ़े हो?
सर एनसीईआरटी पढ़ी अभी तक मैं क्लास।
नहीं नहीं, एनसीईआरटी छोड़ो यार। देखो अगर कोई आज यहाँ पे इस पोजीशन में बैठा है जिसने हिस्ट्री पहले पढ़ी नहीं हुई, सोशियोलॉजी पहले पढ़ी नहीं हुई, तो आज अगर आप स्टार्ट करोगे, आज आप स्टार्ट करोगे तो I will suggest कि आप हिस्ट्री और सोशियोलॉजी दोनों में से सोशियोलॉजी रखो। क्यों? क्योंकि सोशियोलॉजी के 25 चैप्टर हैं, है ना, और हिस्ट्री का सिलेबस सोशियोलॉजी से ऑलमोस्ट डबल है। हिस्ट्री का सिलेबस सोशियोलॉजी से ऑलमोस्ट डबल है। तो आपको अगर दोनों में से कोई फर्क नहीं पड़ता तो मैं छोटा क्यों ना रखूं? सिंपल बात
Right sir.
भाई, सीधी सी बात है। मुझे तो ऑप्शनल तैयार करने से मतलब, I am very selfish. जब मैंने दो ऑप्शन, मैंने कोई पढ़ा नहीं ऑप्शनल। अब जैसे इसने बोला, आपका पवन ने बोला कि हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी में से, तो मैंने इसको हिस्ट्री बोला क्योंकि पढ़ा हुआ है। अब जब किसी ने बिल्कुल ऑप्शनल पढ़ा नहीं हुआ तो हिस्ट्री एंड सोशियोलॉजी में से मेरे से क्यों पूछेगा? मैं उसको कहूँगा बेटा सोशियोलॉजी रख ले, 3 महीने में टकाटक तैयार हो जाएगा बिल्कुल ही। 25 चैप्टर हैं सारे,
Sir sociology कितने घंटे पढ़ना पड़ेगा सर इसके लिए?
3 घंटे अगर आप डेली दे दोगे, पहले 2 घंटे जो पहले 2 महीने हैं आपके फरवरी और मार्च, इसमें आपको अपने ऑप्शनल को कोई भी रखोगे तो 3 घंटे देने पड़ेंगे, 2 से 3 घंटे। उसके बाद मार्च के बाद छोड़ देना ऑप्शनल, अप्रैल मई में मतलब प्योरली प्री की करनी है। और फिर उसके बाद प्री के इमीडिएटली बाद 1 महीना, प्री के एग्जाम के इमीडिएटली एक बाद 1 महीना 5 घंटे डेली दोगे। कोई भी ऑप्शनल रखोगे यही स्ट्रेटजी रखनी पड़ेगी आपको। कोई भी ऑप्शनल रखोगे आपको यही स्ट्रेटजी रखनी पड़ेगी, चाहे आपने डिसाइड कर रखा है चाहे नहीं कर रखा, चाहे डिसाइड कर रखा है चाहे नहीं कर रखा।
सर पहले कंफ्यूजन थी, now I am clear कि मुझे क्या करना है।
हाँ, क्लियर कट, बहुत क्लियर है ये बात, किसी को भी डाउट ना रहे मन में। मेरा काम ही यही है आपको क्लैरिटी देना, अगर आप लेना चाहते हो तो।
सर तो सोशियोलॉजी के लिए सर मतलब क्या, मतलब अगर मुझे करना है
ये मेरा नेक्स्ट वेबिनार है 5 बजे। 5 बजे मैं नेक्स्ट एक और वेबिनार मैंने शेड्यूल किया हुआ है। बहुत बच्चों का मेरे पर मैसेज आ रहा था, मैं कहा भैया सबसे अलग बात मैं नहीं कर सकता, तो सोशियोलॉजी ऑप्शनल कैसे तैयार करें वो मेरा ऑप्शनल है। ये भी बता दूं कि सोशियोलॉजी मैंने तैयार कराना है आपको HCS में, ठीक है ना। तो लेकिन बात यह है कि वो मैं अलग से वेबिनार 5 बजे लूँगा, उसमें जरूर आइए आप। जिसने सोशियोलॉजी रखना है वही आए बस, या जो सोचता है सोशियोलॉजी के बारे में जानना चाहता है, सब आ जाएगा, कोई बात नहीं।
सर उसका लिंक वगैरह।
लिंक अभी पोस्ट कर देते हैं, कोई बात नहीं। चलिए, इंटरेस्ट आपने देखना अपना, बहुत ध्यान से समझने मेरी बात, ठीक है ना। अब नेक्स्ट स्टेप पे, थर्ड स्टेप पे आती है आपकी बात। अब ये आपने पहले मैंने देखा कि टाइम देखा, कि मेरा टेक्निकल रखना है या मैंने जनरल रखना है, मेरे पास टाइम इतना है, ठीक है। सेकंड पे मैंने देखा कि मेरा इंटरेस्ट इसमें है या नहीं है। थर्ड मैं देखूंगा सबसे इंपॉर्टेंट और बहुत इंपॉर्टेंट बात, थर्ड मैं देखूंगा कि मेरा पास रिसोर्सेज क्या हैं। रिसोर्सेज मैं कहता हूं कब, क्या मेरे पास स्टडी मटेरियल है उस सब्जेक्ट का, क्या मुझे सेल्फ स्टडी करनी है या कोचिंग लेनी है, क्या मेरे पास टेस्टिंग सिस्टम है कि हाँ मुझे टेस्ट देने हैं, क्या मेरे पास कोई गाइड है जो मुझे गाइड कर देगा कि हाँ इस तरह से ऑप्शनल तैयार करो। अब ये गाइड जो ये सारे रिसोर्सेज बेसिकली आपके पास किसी भी ऑप्शनल के अंदर तैयार करने के लिए होना चाहिए, चाहे आप मैथ रखो, चाहे आप फिजिक्स रखो, केमिस्ट्री रखो, you have to have a strong what to say sense of कि ये स्टडी मटेरियल मुझे पढ़ना है इतने टाइम में जो प्रिसाइज हो बिल्कुल, एंड ये सेल्फ स्टडी करनी है या कोचिंग लेनी है, या ये टेस्ट मैंने देने हैं, बिना टेस्ट के तो कुछ होता ही नहीं है, आप भूल ही जाओ इस बात को, टेस्ट तो देने ही देने हैं। एंड then ये पर्सन है, गाइड है, वो गाइड कोई टीचर हो सकता है, कोई स्टूडेंट भी हो सकता है, कोई सिलेक्टेड स्टूडेंट हो सकता है, कोई भी हो सकता है जो आपको ये टेक्निकल नो how resources मुहैया कराए। तो resources are also one of the factors in choice of the optional. कई बार बच्चे कहते हैं मैं ये ऑप्शनल रखना चाहता हूँ लेकिन मेरे पास कोई रिसोर्स नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं एंथ्रोपोलॉजी रखना चाहता हूँ, अब एंथ्रोपोलॉजी में रखना चाहता हूँ अगर, ठीक है anthropology is a good optional, आपने पहले एंथ्रोपोलॉजी पढ़ा नहीं हुआ, या तो यूपीएससी में एंथ्रोपोलॉजी आपने ऑप्शनल रखा हुआ है, आपने एंथ्रोपोलॉजी तेजिंदर तैयार किया हुआ है, डन, कोई प्रॉब्लम नहीं, बेस्ट ऑप्शनल। लेकिन आज की डेट में आपने एंथ्रोपोलॉजी रखनी है और HCS का पेपर देखना है, तो आपको ढूंढना पड़ेगा कि anthropology HCS point of view से कौन कराएगा मुझे। आईएएस के अंदर एंथ्रोपोलॉजी कराने वाले बहुत मिल जाएंगे, लेकिन हरियाणा के अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी अगर आपको कोई मिल जाता है कि जो आपको बता जाए कि एंथ्रोपोलॉजी हरियाणा के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे पढ़ ले, तू इतने चैप्टर कर ले, इतना ये छोड़ दे, इतना इसको स्ट्रेस में दे, इस चैप्टर को कम स्ट्रेस में दे हरियाणा के अकॉर्डिंग, तब कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिलेबस थोड़ा सा मतलब वास्ट है, लेकिन अगर आपकी कोई एजुकेशनल बैकग्राउंड नहीं है तब एंथ्रोपोलॉजी के साथ साथ आप सोशियोलॉजी भी कंसिडर कर सकते हो, because 50% of the syllabus is common. Sociology और एंथ्रोपोलॉजी का सिलेबस 50% कॉमन है। लेकिन अगर आपने आईएएस में एंथ्रोपोलॉजी रख रखा है तब मैं आपको कहूंगा कि आप HCS में भी एंथ्रोपोलॉजी रखो, किसी डाउट में नहीं रहना है, तब आपको एंथ्रोपोलॉजी HCS में भी रखना है, फिर चेंज नहीं करना है, फिर नहीं चेंज करना है। लेकिन अगर आपने HCS में एंथ्रोपोलॉजी ही रखना है और मतलब नहीं सिर्फ रखा है और आईएएस का आप दे नहीं रहे हो, then you can consider कि अगर एक बड़ा सब्जेक्ट है एंथ्रोपोलॉजी तो उसका सिलेबस सिमिलर टू सोशियोलॉजी है, वो उससे आधा सिलेबस है, तो क्यों ना रख लूँ मैं। देखिए आपको याद रखना है कि जो अपना ऑप्शनल है वो 200 नंबर का है, ठीक है ना। आपको साथ में जीएस भी तैयार करनी है 200 नंबर की, आपको इंग्लिश भी तैयार करना है, हिंदी भी तैयार करना है, तो वो सारा टाइम भी देखना पड़ता है प्री के बाद कि उन पर भी टाइम लगाना है। तो ऑप्शनल आपका इस तरह से होना चाहिए जिस पे बर्डन ना हो कि ठीक है यार तैयार कर लिया, ठीक है इतना मेरा हो गया, पेपर मैंने कराना है। तो third and very important factor is resources, कि क्या आपके पास उस सब्जेक्ट का रिसोर्स है कि नहीं।
अगर रिसोर्स है तो कोई भी ऑप्शनल आप रख सकते हो, डिपेंडिंग आपका उसमें इंटरेस्ट है या वो उतने टाइम में तैयार हो सकता है। तो अब रिसोर्स के संदर्भ में क्या किसी का क्वेश्चन है, कोई रिसोर्स के अकॉर्डिंग प्रॉब्लम फेस कर रहा है?
सर मैथमेटिक्स के रिगार्डिंग पूछना था सर।
आपने क्या किया हुआ है?
सर मैंने बीकॉम किया हुआ है।
बीकॉम किया हुआ है तो मैथमेटिक्स तो भूल ही जाओ ना, बात भी नहीं करनी है।
नहीं सर, मेरा इंटरेस्ट है सर मैथमेटिक्स में।
आपने कितनी किताबें पढ़ी हुई हैं मैथमेटिक्स की, कब पढ़ी थी?
मैंने सर जैसे जो वन डे एग्जाम होते हैं उसके लिए काफ़ी मेहनत की हुई है सर इसमें।
नहीं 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 यार, वनडे एग्जाम में वो मैथमेटिक्स सीडीएस और एसएससी और उस टाइप वाली बात बोल रहे हो आप।
हाँ जी, हाँ जी।
बेटा पहले सिलेबस देखो यार, वो एमएससी का सिलेबस है मैथ का, वो कोई एसएससी सीडीएस ये वाला सिलेबस नहीं है। अप्लाइड मैथ उस तरह की मैथमेटिक्स नहीं है ये थ्योरी वाला मैथमेटिक्स है, हार्ड कोर मैथमेटिक्स जो +1 +2 में आता है, डिफरेंशियल इक्वेशन, लॉगरिथमिक स्केल, फलाना ढिमका ये वो, और वो तो बहुत बचकाने पेपर क्वेश्चन आते हैं, ये बहुत हाई लेवल का मैथमेटिक्स है। एक बार आप सिलेबस देखो मैथ का, देखा आपने
हाँ सर, देखा था।
तो आपको लगता है आप कर लोगे?
जी सर।
अगर आपको कॉन्फिडेंस है देखो, फिर मैं क्या कह सकता हूँ, you may have a natural flair for that subject, तो रख लो। लेकिन बात वही है कि टाइम देखना कि हाँ 3 महीने में कर लोगे, नंबर 1। नंबर 2, आपको इंटरेस्ट है वो तो प्रूव कर ही दिया आपने, और साथ में आपको देखना कि रिसोर्सेज जो है आपको टेस्ट सीरीज देनी है तो कहाँ देनी है।
हाँ, रिसोर्सेज देखना था सर, कहाँ से मिलेगा सर?
नहीं बेटा, रिसोर्सेज का चक्कर है, जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स है ना वो आईएएस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो मिल जाते हैं कि हाँ आप, मैं आपको बता भी सकता हूँ कि हाँ मैथमेटिक्स करना है आपको तो आईएएस के हिसाब से ये इंस्टीट्यूट करा रहे हैं मैथमेटिक्स, ये टीचर करा रहे हैं, अच्छा कराते हैं। लेकिन वही अगर मुझे बताना है कि HCS point of view से कौन कराता है तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हरियाणा के पॉइंट ऑफ व्यू से
सर आप बता रहे थे ना आपके यहाँ से भी एक सेलेक्ट हुआ है मैथमेटिक्स में।
हाँ कोई एक है स्टूडेंट जिसने मैथमेटिक्स से करा है, तो था एक आया था हमारे पास जिसने मैथमेटिक्स से करा है, लेकिन उसके पास तो एमएससी मैथमेटिक्स क्या क्या कर रखा है उसने मैथमेटिक्स में यार, आईएएस का पेपर दे रखा है मैथमेटिक्स से उसका, उससे आप अगर काउंसलिंग करोगे तो आप तो गड़बड़ा जाओगे सारे। उसने आपको 50-30 किताबें बता देनी है मैथ की कि ये 30 किताबें पढ़ ले। आपने हिंदी लिटरेचर दिव्यकृति जी से कर रखा है, बहुत अच्छा, कोई जरूरत नहीं कुछ और करने की, हिंदी लिटरेचर रखो आप, no problem at all, no problem at all, सोचना भी नहीं है दोबारा।
हेलो।
हाँ जी हेलो,
सोशोलॉजी में जो
क्या कह रहे हैं जी?
तो सर मेरा तो कॉमर्स बैकग्राउंड है,
आपका कॉमर्स बैकग्राउंड है?
कॉमर्स बैकग्राउंड है, सोशोलॉजी में आप करवाओगे?
हाँ हाँ,
जी सर। सोशोलॉजी और एंथ्रोपोलॉजी में सर मेरे को था कंफ्यूजन, तो आपने बोला कि जैसे इसके लिए एचएस के पॉइंट ऑफ व्यू से आप करवाएंगे, तो सर उसमें मेरा हिंदी मीडियम रहेगा, तो उसमें नोट्स वगैरह मेरे को मिल
हिंदी मीडियम मैंने आपको पहले ही बताया कि जो हमारी वेबसाइट है उसमें एक सिस्टम हमने ट्रांसलेशन का सिस्टम लगा रखा है, तो सारे नोट्स जो इंग्लिश में है वो हिंदी में भी अवेलेबल है, उसको कन्वर्ट कर सकते हो आप।
सिर्फ ऑनलाइन कोर्स लेना होगा आपका उसमें,
हाँ ऑनलाइन में। हाँ देखो टाइम बहुत आपको ना बड़ा यूटिलाइज करना पड़ता है टाइम। जब आप ऑप्शनल कर रहे हो ना, आपका बेसिकली क्या है, जो हमारे पास जीएस भी कर रहे हैं अच्छे की, जिन्होंने अभी पिछले 3-4 दिनों में ज्वाइन किया है, जो जीएस भी कर रहे हैं वो ऑप्शनल को भी ऑनलाइन ही करते हैं, क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप ऑप्शनल भी ऑफलाइन करो। ऑप्शनल को तो आप चलते फिरते करोगे कि जब भी टाइम मिला 2 लेक्चर लगा लिए, जब भी टाइम मिला 3 लगा लिए, जब भी टाइम मिला 1 लगा लिए। मैं कौन हूँ?
उसके लिए कोई कोर्स शेड्यूल होगा?
सब कुछ होएगा, वो 5 बजे करेंगे बात बेटा, आप आगे चलो। एनी अदर स्टूडेंट, और एक स्पेसिफिक ऑप्शन की मत पूछिए आप मेरे से, don't ask me about sociology because that is my subject. तो वो बात की बात है, अभी मेरे को आपको आपकी सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपको सजेस्ट करना है।
सर मैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हूँ।
डन,
सर मैंने गेट लिखा 2-3 बार और अच्छा स्कोर आया उसमें भी, और एसएससी जेई मेंस भी लिखा हुआ है।
ठीक है, वेरी गुड।
तो मेरी मैकेनिकल इंजीनियरिंग पे अच्छी कमांड है, इसमें 2-3 महीने करूँगा तो प्रीवियस ईयर civil services के और इंजीनियरिंग सर्विसेज के कवर कर दूंगा सर।
हाँ बिल्कुल ठीक है,
सर अभी मैंने स्टार्ट ही किया है जस्ट, क्योंकि मैं
सोचना भी नहीं है विक्रम, सोचना भी नहीं है, just keep it mechanical engineering. अगर आपने गेट का एग्जाम दिया हुआ है, अगर आपने जेई का एग्जाम क्लियर किया है, आपका टेक्निकल है, आप मैकेनिकल इंजीनियर ही रखो, किसी के भी कहने से चेंज मत करना।
Okay sir, thank you.
हाँ किसी,
Sir state की पीएससी में किस लेवल तक का आता है ये?
देखो वो आपने आपके पास रेफरेंस सिर्फ एक पेपर का है जो इस बार आया है,
हाँ जी।
ठीक है, वो पेपर देखना है, प्लस यूपीएससी के पेपर देखने हैं पिछले। यूपीएससी के अंदर भी वो क्वेश्चन देखने हैं जो ज़्यादा मुश्किल ना हो, रीजनेबल लेवल के हों। जो बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन है छोड़ देने हैं यूपीएससी में, वो नहीं है स्टेट में पूछे जाते।
Okay, thank you sir.
हाँ तो हाँ हाँ हाँ
Sir एक डाउट और था प्रीलिम्स के रिगार्डिंग कि मैंने सर अभी जेई काम कर रहा हूँ इरिगेशन डिपार्टमेंट पंजाब में, तो सर इतना टाइम भी नहीं मिल पाता है, तो सर बता सकते हो कि प्रीलिम्स के लिए अभी मैंने स्टार्ट ही किया था civil services के लिए, 1 मंथ ही हुआ है, तो मैंने सर अभी मॉडर्न हिस्ट्री कवर किया है।
हाँ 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 बेटा ऐसा है, उसके लिए मेरा दूसरा वेबिनार है, आप मुझे इस नंबर पे आप मुझे मैसेज करो, मैं आपको वो वेबिनार का लिंक शेयर कर दूंगा, जिसमें मैंने कल मैंने वेबिनार लिया था शाम को 5 बजे, ये कि कैसे आपको प्री के लिए स्ट्रेटजी क्या रखनी चाहिए।
ठीक, Okay sir.
हाँ, अभी ऑप्शनल पे कंसंट्रेट करते हैं। और एनी अदर पर्सन, बिल्कुल हेजिटेट नहीं करना है, खुल के पूछो आप, क्योंकि ये पूछ के ही पता लगेगा ना, और मैं क्या बता लूंगा आपको।
Sir, I wanted to know how many optional का सिलेबस कहाँ से मिलेगा?
हाँ जी, सिलेबस तो आपको HPSC से मिलेगा ना, आप वहीं से देख सकते हो, या UPSC वाला सिलेबस देख लो, it is same.
Okay sir.
हाँ, it is same. लेकिन कोई भी ऑप्शनल आप रखो उसके लिए पहले आपने जो इस साल का जो HPSC में पेपर आया है उसको देखो, ये मेंस का पेपर ये आया था, ठीक है, उसमें लेवल ऑफ क्वेश्चन पता लग जाएंगे आपको। फिर आप IAS के 2-3 साल का पिछला पेपर देखो तो आपको एक रिजनेबल अच्छा क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा कि हाँ इस तरह के क्वेश्चन आने हैं, उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी कर सकते हो अगर आप टेक्निकल रखना चाहते हो तो।
सर ये सभी सब्जेक्ट के लिए मार्किंग इक्वल होती है या फिर कुछ डिफरेंट होती है?
स्टेट civil services के अंदर देखिए मार्किंग सबके लिए अलग अलग होती है, मतलब कोई ऐसा नहीं है, they don't have any weighted system या मॉडरेशन सिस्टम नहीं है उनका, लेकिन बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि सारे पेपर उसी तरह से आते हैं। ऐसा नहीं होता कि भाई किसी साल में ऐसा हुआ, जैसे हिमाचल में एक बार हुआ कि लॉ का पेपर बड़ा आसान आ गया तो ठीक है उसमें ज़्यादा नंबर आ गए लोगों के, अब उसको क्या, उसका क्या कर लेगा कोई, है ना, क्या कर लेगा उसका कोई। जीएस का प्री और मेंस का जो सिलेबस है यूपीएससी और HCS का वो सेम नहीं है बेटा। ये अलग से वेबिनार करूंगा मैं, प्लीज आप भटको मत, देखो फोकस रखो आप, आपके दिमाग में बहुत क्वेश्चन हो सकते हैं, मैंने बहुत सारे वेबिनार करने हैं। वो एक मेरे वो जो यार वो लिंक शेयर करो जरा कोर्स का, मेंटर HCS वाले कोर्स का, आपके दिमाग में डेफिनेटली बहुत क्वेश्चन आएंगे, आते रहेंगे। शेयर करो वो कोर्स का लिंक, मेंटर HCS का कोर्स का लिंक शेयर करो, मैं आपको एक बड़ा अच्छा क्लू देता हूँ, सारे क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे धीरे धीरे। उसमें मैं ये सारे वेबिनार उसमें मैं करूंगा। ये अभी मैं 2-3-4 दिन के बाद मैं जो लास्ट पेपर जीएस का आया था HCS का वो डिस्कस करूंगा क्लास में, वेबिनार के अंदर डिस्कस करूंगा मैं वो, और उसको फिर कंपेयर करेंगे हम, उसको कंपेयर करेंगे कि हाँ यूपीएससी और इसमें क्या फ़र्क है। और मैं फिर एक वेबिनार के अंदर मैं जीएस का मेंस का पेपर डिस्कस करूंगा HCS का, तो उसमें टेक्निकली बताऊंगा फिर कि IAS और इस HCS में क्या फ़र्क है, वो अलग होगा वेबिनार ना, यहाँ नहीं हो सकता वो। मेंटर HCS का कोर्स शेयर कर दीजिए।
Sir good evening.
हाँ जी, गुड इवनिंग।
सर मैं कह रहा था अभी मैंने 3-4 महीने से जैसे तैयारी शुरू की हुई है।
एक सेकंड, सॉरी, एक मिनट आपको काट रहा हूँ मैं। ये लिंक शेयर कर दिया, ये मेरा मेंटरशिप कोर्स है, स्ट्रेटजी लेक्चर फॉर HCS, ठीक है ना। ये एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसमें जो भी मैं लेक्चर स्ट्रेटजी के HCS के लिए करूंगा वो सारे लेक्चर यहाँ पे इस कोर्स के अंदर आपको मिलेंगे। आपको इस कोर्स को लिंक कर क्लिक करके इसमें ज्वाइन कर लेना है, it's a free of cost. आपको रजिस्टर करना है और आप ज्वाइन हो जाओगे, कोई इसके अंदर चार्जेस नहीं है, कुछ भी नहीं है। आप सीधा उसमें जाके फिर सारे लेक्चर आपको एक जगह पे मिल जाएंगे, आप कई बार दोबारा भी सुन सकते हो। जैसे सुबह ही लेक्चर आज मैंने लिया है टाइम शेड्यूल का, कि क्या टेंटेटिव टाइम शेड्यूल क्या हो सकता है HCS में, लॉजिकली बताया है, और साथ में क्या स्ट्रेटजी आप रख सकते हो। कल मैंने लेक्चर लिया था broad strategy of HCS preparation, वो भी यहाँ पड़ा है, ठीक है। तो ये लेक्चर आपको सारे लेक्चर जो आगे भी करूंगा इस कोर्स में मिल जाएंगे, आप कभी भी आके आप देख सकते हो। कभी आप लाइव नहीं आ पाए तो यहाँ देख सकते हो, नो प्रॉब्लम।
बेटा अपना माइक बंद कर लो जिसका भी चल रहा है ये, ठीक है। अच्छा आप क्वेश्चन पूछिए, आप रजत रोहित क्वेश्चन पूछ रहे थे आपको।
हाँ सर, मैं ये कह रहा था, मैंने 3-4 महीने से जैसे शुरू की हुई है तैयारी, तो मैंने पॉलिटी में लक्ष्मीकांत रीड की हुई है और हिस्ट्री में क्लासेस ली थी मैंने, लेकिन मैंने अभी बैक ईयर के पेपर देखे हैं मेंस ऑप्शनल का, PSIR का और हिस्ट्री का, दोनों का।
वेरी गुड। हम्म हम्म हम्म।
तो मैं इन दोनों में कंफ्यूज था, इसलिए मैंने पेपर देखे। तो सर उसमें PSIR में मुझे लक्ष्मीकांत से कुछ नहीं मिला, मतलब रिलेटेड बिल्कुल अलग ही मिला है उसका सिलेबस मुझे। और
आपकी एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है पहले तो मुझे ये बताइए।
सर मेरा बैकग्राउंड वैसे MSc mathematics है, लेकिन मैं वो लेना नहीं चाहता मैथ्स।
आप मैथमेटिक्स लेना नहीं चाहते, कारण इसका स्पेसिफिक कोई, मतलब आपका इंटरेस्ट नहीं है उसमें?
हाँ यही है सर, थोड़ा मैंने उस पर जब ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था।
अच्छा एक बार मेरे कहने से आप अपना पेपर देख लेंगे पिछला, जो इस बार मैथ का पेपर आया।
हाँ सर, वो मैंने देख लिया है, मैथ्स का सिलेबस भी देखा हुआ है, paper भी देखा हुआ है।
चलो very good very good very good. चलो अब आपने ख़त्म कर दिया टेक्निकल मतलब ना, ठीक है।
जी सर।
अब आप आ जाइए इस पर। देखिए इसमें ऐसा है ना, फिर आपके लिए history, pol science, sociology, psychology सब बराबर है,
जी सर।
समझा की बात। ये जो मिथ है ना कि जीएस में मैंने कर रखा है ऑप्शनल में मेरे काम आ जाएगा, ये सब बेकार की बातें हैं।
अच्छा।
ये बेवकूफ़ बनाने का तरीका है। जैसे जैसे मैं सोशियोलॉजी पढ़ा रहा हूँ, अगर मैं ये कहता हूँ कि बेटा सोशियोलॉजी रख लो, आपका एक ऐसे तो पूरा जो ऐसे इंग्लिश में आएगा वो तो सोशियोलॉजी का ऐसे हो गया, और मेंस में सोशल इश्यूज पे क्वेश्चन आते हैं वो हो गए, तो मैं आपको बेवकूफ़ बना रहा हूँ, मैं जो काम नहीं करता। क्योंकि जब ऑप्शनल में आप कोई क्वेश्चन का आंसर लिखते हो वो बहुत अलग आंसर होता है उसका, और जब आप जीएस में लिखते हो तो बहुत अलग होता है। ऑप्शनल में आप आंसर लिखोगे, टेक्निकल लिखोगे, उसमें थिंकर डालोगे, उसमें उसकी सब्जेक्ट की किताब डालोगे, तभी नंबर आने हैं, है ना। अब सपोज 1857 रिवोल्ट का क्वेश्चन है, नेचर ऑफ रिवोल्ट सपोज, अब जीएस में एक बच्चा लिखेगा वो अलग लिखेगा, और जब ऑप्शनल में यही बच्चा लिखेगा ना, चार किताबें लिखेगा उसके अंदर कि in this book this historian has said this thing, तब नंबर आने, अदरवाइज नंबर कैसे आ जाएंगे। तो अल्टीमेटली जो जीएस में आप पढ़ते हो, ठीक है, थोड़ा बहुत हेल्प कर रहा है वो चक्कर में मत पड़िए, इंडिपेंडेंटली देखिए आप। तो आपने आपकी एजुकेशनल बैकग्राउंड प्लेन है तो आप हिस्ट्री रख लीजिए, चाहे पोल साइंस रख लीजिए, आप ये देखिए कि मेरा उतने टाइम में तैयार हो जाएगा। नंबर 2, मेरा इंटरेस्ट है इसके अंदर, क्या मेरे पास रिसोर्सेज हैं, बस। आपको ये मत सोचिए कि मेरा लक्ष्मीकांत मैंने पढ़ा है उसमें से मेरा कितना कवर होना है, वो नहीं होना। आप पोल साइंस रखोगे तो 3 सेक्शन है पोल साइंस के, पॉलिटिकल थ्योरी है जो आपकी बिल्कुल अलग है, then आपका कॉन्स्टिट्यूशन है जो आपको पॉलिटिकल साइंस पर्सपेक्टिव से पढ़ना है, और थर्ड इंटरनेशनल रिलेशंस है जो आपको ये मत सोचिए कि आईआर आप जीएस में करोगे तो वो भी तैयार हो जाएगा आपका, ऐसा नहीं होता। यहाँ थ्योरी करनी पड़ती है इंटरनेशनल की, डिप्लोमेसी की थ्योरी, इंटरनेशनल रिलेशंस की थ्योरी, ठीक है ना। तो आपको वो तैयार करना है। हिस्ट्री के अंदर ancient, medieval, modern, world history करनी है। हाँ, जो आप जीएस में हिस्ट्री पढ़ोगे उसका बेस आपको हिस्ट्री में मिल जाएगा, बेस ही मिलेगा बस, उससे नंबर नहीं आने वाले ऑप्शनल में।
जी सर, एक डाउट और ये था,
ठीक है, तो आप ये देखिए कि इंटरेस्ट, टाइम और रिसोर्स क्या है आपके पास।
एक डाउट ये था सर कि इसमें लैंग्वेज मीडियम का क्या फर्क पड़ेगा सर इसमें?
कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपके पास रिसोर्सेज होने चाहिए बस। जैसे अगर हरियाणा का रिजल्ट देखो, अगर पिछले 20 साल का मैं रिजल्ट देखूं तो हिंदी मीडियम वाले मुझे बहुत रेयर दिखते हैं। इस बार भी मेरे पास अगर 40 सिलेक्शन प्लस हैं तो उसमें से एक भी हिंदी मीडियम का नहीं है। उसका ये मतलब नहीं है कि हिंदी मीडियम से सिलेक्शन नहीं होती, उसका मतलब ये है कि हिंदी मीडियम से रिसोर्सेज नहीं मिलते थे, हिंदी मीडियम से कोई पढ़ाने वाला नहीं था। तो आपको ये देखना है। लेकिन अभिपीडिया ने अब आपको एक दे दिया है मोटिव, एक ट्रांसलेशन सिस्टम हमने लगाया है जो हिंदी मीडियम के लिए बहुत काम आ रहा है। It's a revolution kind of a thing. और सारे notes, current affairs top quality के आपको हिंदी मीडियम में अवेलेबल हैं, जो आपको सिंपली एक बटन आपको करना है और बटन से आप जा सकते हो। ये देखिए, ये आपका है, आप देखिए यहाँ सिलेक्ट लैंग्वेज है, आपने हिंदी कर दी। यह देखिए बिल्कुल बढ़िया ट्रांसलेशन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ट्रांसलेशन के अंदर, बिल्कुल बढ़िया ट्रांसलेशन है। हिंदी में इतनी अच्छी ट्रांसलेशन कर दी है उन्होंने कि भाई कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। आप कुछ भी करंट अफेयर देख सकते हैं, देखिए पूरे कुछ भी देख सकते हैं आप। ये आप जाएंगे यहाँ से हरियाणा सरकार की नौकरियाँ, ये HCS में चला जाए, ये HCS में चला गया, ये हरियाणा का आ गया। देखिए यहाँ करंट अफेयर पड़े हैं सारे हरियाणा के। आप करंट अफेयर सब, ये साप्ताहिक करंट अफेयर है, ये मुफ्त जो है सीरीज है सारी, ये आपकी फ्री सीरीज जो है। ये देखिए ये करंट अफेयर है, दैनिक करंट अफेयर, ये देखिए, ये देखिए कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, देखिए है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय हस्तशिल्प मेला, कोई दिक्कत ही नहीं है। मतलब आप पढ़ेंगे इसका मतलब आप आराम से पढ़ पाएंगे। This is benefit of technology जो पहले नहीं थी, लेकिन डेफिनेटली आपको हरियाणा में आपको रोल मॉडल कम मिलेंगे हिंदी मीडियम से, तो उसकी वजह सिर्फ यही है कि रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं होते। Any other question?
भाई अलग है।
आप इतना समझ लीजिए कि आपको कोई भी ऑप्शन तैयार करना है 3 महीने में करना है, है ना। 3 महीने आपके पास नेट हैं और 3 महीने के अंदर आपके पास डेली 3 घंटे हैं कि ठीक है आप डेली 3 घंटे पढ़ के आपको एक ऑप्शनल रीजनेबल लेवल पे तैयार करना है। बस इतना सा आपको चीज़ कवर करनी है। अभी एक क्वेश्चन <laughs> पूछा था किसी ने सब शुरू में, वो उसका आंसर करता हूँ मैं, फिर आपका क्वेश्चन लूंगा अगला मैं। उन्होंने ये कहा था कि अगर सारे ऑप्शनल, कोई ऑप्शनल अच्छा या बुरा नहीं है या स्कोरिंग नॉन स्कोरिंग नहीं है तो सारों से सिलेक्शन कैसे नहीं होती है ना, फिर तो सबसे बराबर होनी चाहिए। भाई ऐसा नहीं होता। देखिए टेक्निकल सब्जेक्ट्स जो हैं वो रखने वाले कंपैरेटिवली कम होते हैं बहुत। अब मैथ्स रखने वाला अगर 10 हैं, as compare to that history या सोशोलॉजी रखने वाले 100 होंगे, 200 होंगे, तो आपको वो जो जनरल ऑप्शनल वाले हैं वो दिखते हैं। एक बार बंद कर दोगे यार प्लीज़, आप बैठे हो बाहर चेक करो।
ये बंद करो माइक, करो माइक बंद यार, तुम बैठे नहीं हो बाहर, क्या वो माइक चल रहा है बच्चे का एक? यार जब लेक्चर चल रहा हो ना, मुझे डिस्टर्बेंस बिल्कुल नहीं चाहिए, प्लीज बैठा करो वहां पे, सिट there, और कहीं नहीं जाना आपने। तो अल्टीमेटली क्या है कि वो दिखते हैं आपको ज़्यादा, because number of students appearing with general optionals is much much more than technical subjects. तो अब मैथ में से अगर 10 में से 1 हो जाए और हिस्ट्री में से 100 में से अगर 10 हो जाए तो बात तो एक ही है ना, लेकिन 10 ज़्यादा दिखेंगे आपको और एक कम नहीं दिखेगा। तो it depends कि भाई कितने बच्चे उस सब्जेक्ट से अपेयर हो रहे हैं। जैसे सोशियोलॉजी से हमारी अब 12-13 सिलेक्शंस हैं, तो दिखती हैं वो क्योंकि बहुत सारे बच्चे लेते हैं, छोटा सब्जेक्ट है, रीजनेबल टाइम में कवर हो जाता है, काम खत्म, रिसोर्सेज अवेलेबल है, पेपर आ जाता है वही। तो इसलिए that is the key basically, that is the important thing. Any other question? Any other question? तो ये तीन फैक्टर आप ध्यान रखें, आप अपना ऑप्शनल सेलेक्ट कर सकते हैं। और कोई भी डाउट हो रिगार्डिंग ऑप्शनल, मैं I will give you very objective advice जो आपके सिचुएशन के अकॉर्डिंग है। और कोई भी डिसीजन आपने गलत नहीं लेना, कोई भी डिसीजन आपने गलत नहीं लेना। देखिए जीएस रिलेटेड डाउट आप बाद में पूछिए, आप मैंने आपको लिंक एक बार फिर पोस्ट कर देंगे, वो लिंक आप पोस्ट कर दीजिए, वो मेंटर HCS का है, उधर से नहीं लग रहा क्या? अच्छा कुछ गड़बड़ है, ये क्या कर रहे हो?
सर एक क्वेश्चन
हाँ पूछिए, क्वेश्चन पूछिए, तब तक पूछिए।
सर, जैसे ये मेंस में इंग्लिश लिटरेचर का जो एग्जाम होएगा तो इंग्लिश वीक हो तो उसको कैसे कवर किया जाए?
अरे नहीं यार, इंग्लिश लिटरेचर नहीं, लैंग्वेज की बात कर रहे हो शायद आप, 100 नंबर के पेपर की।
हाँ, इंग्लिश लैंग्वेज का जो। हाँ सर।
हाँ लिटरेचर की बात मत करो ना, अगर लिटरेचर वीक है तो लिटरेचर ऑप्शनल कैसे रखोगे? You are talking of English language ना। देखिए इंग्लिश लैंग्वेज का कोई बड़ी बात नहीं है, we have a very fundamental strategy for this, ठीक है ना।
हाँ, इंग्लिश लैंग्वेज यदि वीक हो तो।
इंग्लिश का आप डेली आधा घंटा इंग्लिश पे लगाना शुरू कर दो। आप स्टार्टिंग करो रीडिंग से, अखबार उठा लो या कोई भी अपने नोट्स उठा लो, 2-3 पैराग्राफ ऊंची ऊंची आवाज़ करके पढ़ने हैं आपने। आप देखोगे कि विद इन 1 मंथ आपकी वोकैबुलरी इंप्रूव हो जाएगी, आपकी ग्रामर भी इंप्रूव हो जाएगी। ये प्रैक्टिकल बता रहा हूँ मैं। दूसरी बात मैं आपको कह सकता हूँ, बेटा ट्यूशन रख ले मैं इंग्लिश की, किसी ग्रेजुएट को पकड़, इंग्लिश वाले को, लिटरेचर वाले को, या एमए को पकड़ और ट्यूशन रख ले।
लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है इसके अंदर। आप एक महीना मतलब ऊंची ऊंची आवाज़ में इंग्लिश पढ़ो, ऐसे आपको हिंदी अगर आपकी वीक है तो हिंदी पढ़ो, राइट, और उसको आप 10 मिनट 15 मिनट लगाओ, अपनी कॉपी लगा लो कि डेली एक पेज आपने इंग्लिश का लिखना है, डेली एक पेज आपने इंग्लिश का लिखना है। और जो इंग्लिश का एक पेज लिखोगे वो आपने किसी से चेक कराना है, चाहे आपका ब्रदर है, सिस्टर है, मदर है, फादर है, पड़ोसी है, उससे आप चेक कराओ कि इसमें मेरी गलतियां निकाल के दो आप, ग्रामेटिकल मिस्टेक है या वो सारी मिस्टेक्स है कोई निकाल के दे दे आपको, धीरे धीरे आपकी इंप्रूव हो जाएगी। उसके बाद आप जो सिलेबस में आता है वो तैयारी शुरू कर सकते हो आप। ये प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ मैं, ये it's not about कि ट्यूशन एंड कोचिंग, ठीक है। लेकिन एक कंसिस्टेंट एफर्ट चाहिए होते हैं लैंग्वेजेस में, और लैंग्वेजेस मेक अ डिफरेंस। देखिए लैंग्वेजेस के दो पेपर ऐसे पेपर हैं जो आप में और HCS में और IAS में एक डिफरेंस क्रिएट करते हैं। जो IAS की तैयारी वाले होते हैं उनका कभी भी लैंग्वेजेस स्ट्रॉन्ग नहीं होते, दे सफ़र इन लैंग्वेजेस, क्योंकि वहाँ कंपलसरी है नहीं है, वहाँ सिंपल पेपर आता है बहुत ही इंग्लिश और हिंदी का, यहाँ आता है बहुत मुश्किल। तो आप अगर उसमें एज ला सकते हो, 200 नंबर का एज, 200 नंबर में से आप कम से कम 30-40 नंबर का एज ले सकते हो अगर आप अभी से इंग्लिश और हिंदी को भी साथ में थोड़ा थोड़ा करो। ये एक,
क्वालिफाई
हाँ जी,
ये क्वालिफाइंग भी तो है ना सर, 33 से यदि कम आएंगे तो
वो तो है ही है ही, उसके बाद नंबर भी तो काउंट होते हैं ना इसमें,
हाँ।
नंबर भी तो काउंट होते हैं हरियाणा में, नंबर भी काउंट होते हैं इंग्लिश और हिंदी के, ये नहीं है कि सिर्फ क्वालिफाइंग है। 600 नंबर का जो टोटल है उसमें 200 नंबर का इंग्लिश हिंदी, 200 नंबर का जीएस, 200 नंबर का ऑप्शनल। 600 में से जो नंबर आएंगे उसके बेसिस पे इंटरव्यू कॉल आएगी आपको। 75 नंबर का इंटरव्यू, 675 नंबर का इंटरव्यू, 398 पॉइंट कुछ नंबरों का टॉपर है इस बार, और जिसके 360 नंबर प्लस हैं, 360 365 नंबर प्लस थे 675 में से, उसको HCS executive मिल गया इन जनरल कैटेगरी।
Okay sir.
हाँ, तो आप लगा के चलो कि आपको 55 to 60% number की दरकार है, 60% नंबर लेके चलो आप।
इंग्लिश लैंग्वेज को कवरेज करने के लिए कोई बुक्स या कोई अलग से वो
वो अलग करेंगे वेबिनार एक ना, वो अब सारी किताबें तो मुझे भी याद नहीं रहती हैं, because वो है बुक लिस्ट है, स्टैंडर्ड है, वो इंग्लिश की किताबें मिलती हैं बहुत सारी HCS की तैयारी के लिए। लेकिन it's more of a skill, remember, ये याद रखना, ये कोई आपको बात नहीं बताएगा, सब कह देंगे ये किताब पढ़ लो, ये किताब पढ़ लो।
ठीक है।
देखो नंबर HCS में वेरी करते हैं आपकी लैंग्वेज की क्वालिटी से। जो हरियाणा के अंदर इंग्लिश का पेपर बहुत अच्छा होता है और चेक करने वाले बहुत फाइन लोग हैं हरियाणा के अंदर। आपके जो नंबर कटते हैं वो आपकी हैंडराइटिंग, आपकी ग्रामेटिकल मिस्टेक, आपकी वोकेबुलरी, इस पे नंबर कटते हैं, सेंटेंस फॉर्मेशन पे। बाकी तो चीज़ें कर ही लेता है बंदा, कोई ग्रामर तो कर ही लेगा, सारी रटनी है रट लेगा, प्रेसी लिखनी है लिख लेगा बंदा, एक ऐसे लिखना है लिख लेगा बंदा, लेटर लिखनी है लिख लेगा, उसमें क्या खास बात है। लेकिन अगर आपका वो जो लिखा हुआ है उसमें 1000 गलतियाँ हैं, ग्रामर ठीक नहीं है, सेंटेंस फॉर्मेशन ठीक नहीं है, वोकेबुलरी ठीक नहीं है, नंबर कैसे आ जाएंगे?
तो आप अपना बेस बनाओ अभी, पहले बेस की बात कर रहा हूं मैं, जो ये आपको मैं सजेशन दे रहा हूं ये आपका बेस बिल्डिंग है कि आपकी लैंग्वेज की क्वालिटी अच्छी हो। बाकी जो सिलेबस है जो पेपर में आता है वो एक 15-20 दिन से ज़्यादा का काम नहीं है, आराम से तैयार होता है 20 दिन में।
Yes sir.
हाँ चलिए चलिए ठीक है फिर, bye bye, best of luck. ये कोर्स ज्वाइन कर लीजिए आप, सारे लेक्चर आपको मिलते रहेंगे। जो आपकी कई सारे ऐसे क्वेश्चन जो मैं आंसर नहीं कर पाया इसमें, तो I will keep on conducting webinar और आप उसमें आप पूछ सकते हो। अनिष्का जीएस के बारे में आप पूछना चाहते थे, एक बार इस कोर्स के अंदर मेरा लेक्चर पड़ा है एक ऑन ब्रॉड स्ट्रेटजी, आप उसको देखो, फिर मैं आगे आप और इस नंबर पे आप करो। अच्छा एक और हमारा व्हाट्सएप चैट ग्रुप भी है, आप सब हो उसमें, एक उसका भी लिंक दे दीजिए, उसमें भी मेरे वेबिनार के आपको एक इंटीमेशन आती रहेगी। अगर आप ये कोर्स ज्वाइन कर लोगे तो इसमें आपको मेल भी आएगी, आपको you will keep on getting mail कि भाई हाँ ये वेबिनार होने वाला कल, एक दिन पहले आपको 24 घंटे पहले इंटीमेशन आ जाएगी। ठीक है जी। तो अगर कोई सपोज अभी चैट नहीं अगर हो पा रहा है तो नंबर मेरा है, तो इस नंबर जो नंबर पहले मैंने दिया था उसी नंबर पे आप मुझे रिक्वेस्ट भेज सकते हो, I will get you added on in that group. चलिए, best of preparation. I think आपके ऑप्शनल रिलेटेड डाउट काफ़ी क्लियर हो गए होंगे, राइट। कुछ भी बचता है कोई बात नहीं, we will keep on touch, आप नेक्स्ट वेबिनार में मेरे से पूछ सकते हैं। ठीक है, thank you very much, thank you, good day, thank you very much, thank you. बंद करो।